नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक पार फिर से आपके अपने यूटूब चैनल यूनिक जौब पर जहां आपको सरकारी एवं प्राइबेट नौकुरिशर शम्मंदे सभी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए मिल जाती है दोस्तों आज की इस वीडियो में ह बात करने वाले हैं कोईला विवाग भरती. 2017 के बारे में जहां पर कोईला विवाग के पधों पर 2021 कि लिए सीदी भरती और का ओपिसल नोटीविकेशं जारे हुआ है, जिसके बारे में जानकारी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक करके दोस्तों में सेर करना मत पूलेगा साथ ही साथ अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहा तो मैं चैनल को सब्सक्राइब करेगा साथ में बिल आइकन को ओ डाउन्लोड करना होगा साथ में पर आपका इस वेकांजी के सलेक्षिन कैसे होगा सारी के सारी जानकारी आजी की इस वीडियो के माद्यची ओधम यहाँ प्रेंट्टि आपे बात करतें इस वाकंजी कले एड्यूकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में अगर आप लोग केवल और केबल 8 वी 10 वी पास होंगे तो आप लोग इस vacancy के लिए अप्लाई कर पाएंगे साथ में इत से vacancy के लिए All आवर इंडिया के कर अप्लाई कर पाएंगे आप चया भारत के किसी भी रराज बर रहते होंगे इस vacancy के लिए अपलाई कर पाएंगे सोफेंट से काफीच वेकंसी चलिए जान लेते हैं इस वेकंसी के बारे में कम्प्लीट डीटेल सोफेंट्स आज की स्पीड़ों में हम बात कर रहे हैं से सील ओपरेटर रिक्वार्मेंट दो जार इकिस के बारे में जाँ परें साउथ इस्टन कोल फिल्ड लिम्टेट के डिपार्ट्मेंट से लगबग 206 ने पदो पर 2021 की सीधी भरतियों का ओपिसल नोटिफिकेशन जारी हुआ है जिसके बारे में कम्प्लीट इंपरमेशन आज की इस वीड Been के माध्यम शेम आपको देने बाले हैPS यापर इस वेकिंसी के लिए खास बात है कि अगर आप लोग केवल और केवल आठवी या फिर दसवी पास होंगे तो आप लोग इस वेकेंसे के लिए अपलाई कर पाएंगे जिया प्रेंट्स अगर आपने भी केवल और केवल आठवी दसवी पास कर रहा है और आप भी बिरोज़कार हैं आप भी 2021 में एक अच्छी सी पोश्ट पर सेलेक्शन पाना चाते हैं तो आज की इस वीडियो को पूरा देखेगा साथ ही साथ अगर आपको इस वीडियो में दीगे जानकारी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक करके दोस्तों में सेर करना मत पूलेगा साथ ही साथ आप लोग हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताएं कि आप लोग किस राज्ज से जयके पर बात करते हैं इस वेकंसी के लिए पोष्ट नेम के बारे में तुम्हाँ पर आप लोग इस वेकंसी के लिए अप्लाई करना सागे तो आपको SCCL की official site पर जाकर इसका offline आविधन करना होगा और friends आपर अगर आप लोग चाहते हैं कि इसका offline आविधन करने का वीडियो बनाओं तो मैंने पर 100 like का target रखा है अगर आप लोग ये पूरा करते तो इसका offline आविधन करने का वीडियो बना दूँगा बात करते हैं पर इस target क लिए हू कन आपलाई तो आप लोग आपर इंडिया के य pocz इस record करते हैं आप चाहए है भारत के किसी वीराज को इस वीकषण में रेतों इस יकुकले में दूनहुं अप्लाई कर सकते हैं बात करते हैं पर इस आपके अप्लीकेशन प्रोसिजर के बारे में तुन यहां पर आपका सब्सक्राइब यहां पर इस और अँगर आपके पास ड्राइविं लाइसेंस होगा तो आप लिएठेशन लिए अपलाई कर पाएंगे बात करते हैं पर अगर आप लोग इस वेकंसी के लिए अपलाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपके कौन-कौन से डाकुमेंड अनिवार रहेंगे तो यहाँ पर आपका आदार कार्ड, पैन कार्ड, वोटर एडी, साथ में एजूकेसन स्रेट साथ में, पासपोर्ट, साइच का फूटो, सिगनेचर, यह सारे डाकुमेंड अनिवार रहेंगे और फिंट से पर बात करते हैं इस से, वेकंसी के लिए पेस्किल के बारे में तो यहाँ पर आपको सैलरी मिले वाली है, बी से और चार्ट सो रुपे परवन्त की बात करते ह इस वेकंसी के लिए इंपोर्टन डेट के बारे में किया पर स्टार्टिघ अपलाई करेने की साथ जुलाई दोजार एक्टिस वहीं लस्ट अपलाई करने की 14 जुलाई 2021, जहां परएंट्स अगर आप लोग इस वेकंसी के लिए अपलाई करना चाहेंगे तो आपको साथ 2021 से लेकर 14 जुलाई 2021 के पहले इसका आविदन करना होगा स्टोफेंड्स कापिज वेकंसी है मैं रिक्विन करूँगा कि अगर आप लोग केवल और केवल आठवी दसवी पास हैं और आप भी बेरोजगार हैं आप भी 2021 में एक अच्छी सी पोश्ट पर सेलेक्शन पाना चाते हैं तो आप लोग इस वेकंसी के लिए जरूर अपलाई करें जिसका अपलाई करने का लिंक मैं आपको वीडियो को नीचे डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ जासे आपको सारी जानकारी मिल जाएगी मिलते हैं नेक्स अपडेट के साथ तब तक लिए आप लोग अपना ख्याल रखे धन्रवाद